इजराइल सरकार के विदेश मंत्रालय की वेबसाइट के अनुसार इजराइल का जो टोटल एरिया है वो है 22,145 वर्ग किलोमीटर। और अगर इजराइल के क्षेत्रफल की तुलना भारत के विशाल क्षेत्रफल से की जाए तो भारत का जो क्षेत्रफल है वो है लगभग बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। मतलब भारत के एरिया में अगर इजराइल के एरिया का भाग दिया जाए तो 148 पॉइंट समथिंग आता है। और इसको मोटा मोटा अगर कहा जाए तो भारत में इजराइल जैसे छोटे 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 150 के लगभग देश आ सकते हैं। तो आपको यह अंदाजा मिल गया कि इजराइल जो है वो कितना छोटा सा देश है। लेकिन बावजूद इसके अत्याधुनिक तकनीक से सक्षम होने के कारण इजराइल बहुत ही शक्तिशाली और बहुत ही ताकतवर देश है। और इसका अंदाजा आपको इजराइल के द्वारा चलाए गए एक अभियान thunderbolt या जिसको ऑपरेशन जोनाथन या जिसको ऑपरेशन एंटबे कहा जाता है, उससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि किस प्रकार इजराइल ने आज से काफी समय पहले अपने देश से लगभग 4000 किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक देश के अंदर घुसकर मुट्ठी भर सैनिकों के साथ में यह अभियान चलाया। वहां बहुत सारे सैनिकों को मारा गया, आतंकियों को मारा गया, उनके बहुत सारे जो विमान थे, लड़ाकू विमान मिग 17 और मिग 21, उनको उड़ा दिया गया और सुरक्षित अपने नागरिकों और अपने सैनिकों को लेकर वापस अपने देश में लौटकर आ गए। और फिर जब यह अभियान चलाया तो वहां के राष्ट्राध्यक्ष इदी अमीन को फोन करके यह बताया कि भैया हमने यह अभियान चला दिया है और हमने आपके सैनिकों को मार दिया है, तो जाकर मरहम पट्टी करवा लेना, जाकर उनको संभाल लेना। वैसे जब मैं ये पढ़ रहा था इजराइल के इस अभियान के बारे में तो मुझे छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा चलाए गए उस अभियान के बारे में ध्यान आ गया जो कि उन्होंने 5 अप्रैल सोलह ईस्वी को मुगल छावनी में घुसकर, जहां पर हजारों सैनिक थे, वहां अपने मुट्ठी भर सैनिकों के साथ में घुसकर एक अभियान चला दिया था और वहां से शाइस्ता खां को अपनी जान बचाकर भागना पड़ा था। तो इसी संपूर्ण विषय पर हम बात करने वाले हैं। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं। विषय को आगे बढ़ाने से पहले एक बार इजराइल की भौगोलिक स्थिति के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। इजराइल मध्य पूर्व का एक छोटा सा देश है जिसकी एक ओर की सीमा सागर से लगती है और बाकी ओर की जो सीमाएं हैं वो अन्य पड़ोसी देशों के साथ में लगती है। इजराइल के पश्चिम में एक सागर आता है जिसको भूमध्य सागर या मेडिटेरेनियन सी कहा जाता है और बाकी के जो पड़ोसी हैं, इन पड़ोसियों में उत्तर की ओर आता है लेबनान, उत्तर पूर्व की ओर आता है सीरिया, और सीरिया के बारे में आप जानते हैं कि वहां हमेशा किस प्रकार की राजनीतिक अस्थिरता रहती है। इसके अतिरिक्त पूर्व में आता है जॉर्डन और दक्षिण में आता है इजिप्ट या जिसको मिस्र कहा जाता है। हम जानते हैं कि इजराइल की उसके पड़ोसियों के साथ में और उसके पड़ोसियों की इजराइल के साथ में नहीं बनती। मतलब अगर हम सरल भाषा में कहें तो इजराइल और उनके पड़ोसियों के बीच में हमेशा 36 का आंकड़ा बना रहता है। खैर, थोड़ी सी जानकारी और लेते हैं। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम और इजराइल का एक प्रमुख आर्थिक केंद्र है तेल अवीव। जिस प्रकार से भारत का एक प्रमुख आर्थिक केंद्र या आर्थिक राजधानी बोलें तो बंबई या मुंबई है, उसी प्रकार से इजराइल का आर्थिक केंद्र है तेल अवीव। और ये जो घटना की हम चर्चा करेंगे वो घटना अब यहीं से शुरू होने वाली है और हम आ जाते हैं उस विषय पर। दरअसल बात है 27 जून 1976 ईस्वी की और इस दिन इजराइल के शहर तेल अवीव से एक फ्लाइट को उड़ना था और यह फ्लाइट कहां को जानी थी? पेरिस को। यह फ्लाइट यहां तेल अवीव से उड़ी और सीधे जाने की बजाय यह कनेक्टिंग फ्लाइट थी, मतलब इसको रास्ते में एक जगह रुकना था, वहां से कुछ और यात्रियों को बैठाना था और उसके बाद पेरिस के लिए इसको उड़ान भरनी थी। ठीक उसी प्रकार से जैसे मान लीजिए अगर आपको दिल्ली से गोवा जाना है तो कोई फ्लाइट अगर दिल्ली से गोवा सीधे ना जाए, वो बीच में रुके कहीं पर, मुंबई रुके और फिर उसके बाद गोवा जाए, तो इसको कनेक्टिंग फ्लाइट कहते हैं। तो इसी प्रकार से इजराइल से कनेक्टिंग फ्लाइट वहां से उड़ी 27 जून 1976 को। अब ये फ्लाइट तेल अवीव से उड़ने के बाद आगे उतरी एथेंस में, एथेंस जो ग्रीस की राजधानी है, और वहां से इस फ्लाइट ने चौवन और यात्रियों को बैठा लिया। इन्हीं चौवन यात्रियों में चार वो आतंकी थे जिन्होंने इस फ्लाइट को हाईजैक कर लिया। इन चार आतंकियों में से दो आतंकी थे Popular Front for the Liberation of फिलिस्तीन के और दो आतंकी थे रेवोल्यूशनरी सेल्स के। तो ये चार आतंकी भी वहां पर चढ़ गए और टोटल ये आतंकियों समेत यात्रियों की जो संख्या हो गई थी वो थी 260। इन 260 यात्रियों में से 12 थे क्रू मेंबर, मतलब जो फ्लाइट को संचालित कर रहे थे, पायलट थे, जो अन्य जो सदस्य थे वो 12 थे, बाकी के यहां पर यात्री थे। और इन यात्रियों में से 94 यात्री वो थे जो इजराइल के मूल निवासी थे। हालांकि और भी ऐसे यात्री थे जो इजराइल के साथ साथ अन्य देशों की नागरिकता भी रखते थे, लेकिन 94 जो नागरिक थे वो इजराइल की नागरिकता रखते थे। खैर, इन हाईजैकर्स ने उस फ्लाइट का जो रूट है वो डाइवर्ट कर दिया और ये सीधे फ्लाइट को हाईजैक करने के बाद लेकर गए लीबिया। लीबिया का एक एयरपोर्ट आता है जो कि वहां बेंगाजी में आता है। लीबिया के बेंगाजी एयरपोर्ट पर ये लेकर गए और वहां कुछ समय के लिए रोका, उसमें फ्यूल भराया और फिर सीधे इस फ्लाइट को उड़ाकर ले गए युगांडा। अब वो फ्लाइट जो तेल अवीव से उड़कर कहां जानी थी, पेरिस, वो कहां पहुंच गई? युगांडा के कौन से शहर में? एंटबे एयरपोर्ट पर। वहां पर जब ये फ्लाइट पहुंचे तो बड़ी चौंकाने वाली बात थी कि उस समय युगांडा का जो राष्ट्रपति था इदी अमीन, वो वहां गया एयरपोर्ट पर और उसने बाकायदा इन आतंकियों का स्वागत किया। मतलब इदी अमीन को इस पूरे हाईजैक की शुरू, शुरू से जानकारी थी और जब ये फ्लाइट वहां पर पहुंची तो वहां बड़ी गर्मजोशी के साथ उन हाईजैकर्स का welcome किया गया और उन आतंकियों की सिक्योरिटी के लिए इदी अमीन ने अपने देश के सैनिकों की वहां पर नियुक्ति कर दी। फ्लाइट से इन यात्रियों को उतारा गया और उतारने के बाद एयरपोर्ट के पास में एक जो बिल्डिंग बनी हुई थी जो किसी काम की नहीं थी, वहां पर ले जाकर इन यात्रियों को शिफ्ट कर दिया गया। इन यात्रियों में से जो इजराइल के थे उनको अलग रखा गया और बाकी यात्रियों को एक एक करके एक एक करके वहां से छोड़ दिया गया और रिहा कर दिया गया।
अब आती है असली बात। 28 जून 1976 को इन आतंकियों ने इजराइल सरकार के सामने एक समझौता, एक वार्ता रखी, अपनी मांग रखी। और मांग क्या थी कि हमको इन मिलिटेंट्स को रिहा कराना है। दरअसल जिनको आतंकी कहें तो तिरपन आतंकियों के रिहाई की मांग रखी। इन तिरपन आतंकवादियों में से 40 इजराइल में बंद थे, जबकि 13 जो आतंकी थे वो अन्य देशों में बंद थे। इसके अतिरिक्त इन आतंकियों ने 50 लाख डॉलर की भी डिमांड की और यह कहा कि अगर आप हमारी मांगे पूरी नहीं करोगे तो आपके देश के जो नागरिक हैं एक एक करके एक एक करके 1 जुलाई को मार दिए जाएंगे। मतलब डिमांड कब रखी? 28 जून 1976 को। अब इजराइल सरकार के पास में निर्णय लेने के लिए कितने दिन है? 29 जून, 30 जून, दो दिन। तीसरे दिन उनके नागरिकों की हत्या कर दी जाएगी, उनको मार दिया जाएगा। इजराइल सरकार ने बात की, दूसरे देशों से भी बात की, दूसरे देशों के जो नेता थे उनकी मध्यस्थता के माध्यम से बात की, लेकिन बात किसी भी प्रकार से जब नहीं बन रही थी और फाइनली जब 1 जुलाई का दिन आया तो इजराइल सरकार ने यह कहा कि हम आपकी मांगों पर विचार कर रहे हैं, हमको थोड़ा सा समय और दे दीजिए और इस डेडलाइन को 1 जुलाई से बढ़ाकर थोड़ा सा आगे खिसका दीजिए। आतंकियों ने इस बात को मान लिया और आतंकियों ने 1 जुलाई की बजाय अब लास्ट डेट दे दी 4 जुलाई कि 4 जुलाई तक हमारी मांगे मान लो, नहीं तो तुम्हारे देश के नागरिकों की हत्या कर दी जाएगी। अब इन समय अंतराल में भी इजराइल सरकार के द्वारा बहुत प्रयास किए गए, लेकिन जब ये प्रयास नहीं हुए सफल तो फाइनली 3 जुलाई 1976 को शाम 6 बजे, छह साढ़े छह बजे इजराइल गवर्नमेंट ने अपनी सेना इजराइल डिफेंस फोर्सेस को यह परमिशन दे दी कि आप युगांडा के उस एंटबे एयरपोर्ट पर जाइए और हमारे नागरिकों को सुरक्षित छुड़ाकर लाइए। तो खैर इजराइल सरकार ने अपनी इजराइल डिफेंस फोर्सेस को यह आदेश तो दे दिए कि आप जाइए और नागरिकों को छुड़ाकर ले आइए, लेकिन यह सब इतना आसान तो नहीं था। इजराइल से 4000 किलोमीटर दूर आपको जाना है, आपको यह नहीं पता कि वहां पर्टिकुलर किस जगह पर नागरिकों को बंदी किया हुआ है। इसके अलावा कोई देश आपका साथ देने के लिए तैयार नहीं है। तो सबसे पहले इंटेलिजेंस की इंफॉर्मेशन चाहिए। तो यहां यह जो पूरा अभियान चलाया गया इसके पीछे सारा दिमाग था इजराइल की इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद का। जैसे भारत की इंटेलिजेंस एजेंसी है रॉ, इसी तरीके से इजराइल की एजेंसी है मोसाद। मोसाद ने सबसे पहले डाटा कलेक्ट किए। वो जो एयरपोर्ट था एंटेबे एयरपोर्ट, उसका निर्माण एक इजरायली कंपनी के द्वारा कराया गया था। तो उस कंपनी से संपर्क करके वहां की सारी एक एक लोकेशन की जानकारी ले ली गई। इसके अलावा आतंकियों के द्वारा जो दूसरे देशों के नागरिकों को, मतलब गैर इजरायली नागरिकों को रिहा किया गया था, मोसाद ने उन नागरिकों से भी संपर्क साधा और उनसे वहां की स्थिति के बारे में जानकारी ली। उनसे पूछा कि आपको कहां बंदी किया गया था, इजराइल के नागरिकों को कहां बंद किया गया है, इसके अलावा जब आपको छोड़ा गया तो आपने वहां सैनिकों की किस प्रकार से व्यवस्था देखी, कैसी स्थिति देखी, ये सारे डाटा मोसाद ने कलेक्ट किए।
अब चुनौती यह थी कि इजराइल से उड़कर जब वहां तक जाएंगे तो बिना किसी एक पड़ोसी देश के सहयोग के यह अभियान की सफलता संभव है ही नहीं। तो मोसाद ने केन्या के एक मंत्री के माध्यम से वहां के राष्ट्राध्यक्ष से संपर्क साधा कि किसी प्रकार केन्या के राष्ट्राध्यक्ष को अपने फेवर में ले लिया जाए, ताकि केन्या का अगर समर्थन मिल जाए तो फिर इस अभियान की सफलता के चांस बढ़ जाएंगे। तो केन्या को भी अपने फेवर में ले लिया गया। अब दिक्कत यह थी कि जब विमान उड़ाकर ले जाएंगे तो अगर लड़ाकू विमान है तो दूसरे देश अपनी सीमा में से लड़ाकू विमानों को गुजरने ही नहीं देंगे और प्रोटोकॉल का उल्लंघन हो जाएगा तो वही मार गिराए जाएंगे। तो फिर कौन से विमान लें? वो विमान जिनमें या जो ट्रांसपोर्ट के काम आते हैं, जिसमें मतलब ढोया जाता है, सामान वगैरह को लादा जाता है, उन विमानों को लेकर जाएंगे। लेकिन उन विमानों को भी अगर हाइट पे रखेंगे तो वो भी रडार में आ जाएंगे। तो फिर क्या करें, उनको नीचे रखो। कितना नीचे? सतह से मात्र 100 फीट की ऊंचाई, 100 मीटर नहीं, सतह से मात्र 100 फीट की ऊंचाई तक ही पूरे उड़ाते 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 उनको ले जाएंगे। तो अब एक रूट का चयन किया गया और वो रूट था इजराइल के दक्षिण में जो इजिप्ट है, उस इजिप्ट के दक्षिण में एक सागर आता है जिसको लाल सागर या रेड सी कहा जाता है। तो रेड सी से समुद्र की सतह से मात्र 100 फीट की ऊंचाई से उड़ाते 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 ले गए। और फिर एक देश आता है जिबूती, उस जिबूती से इन्होंने राइट टर्न किया, ये केन्या गए और अब केन्या से इनको जाना था युगांडा के उस एंटेबे एयरपोर्ट पर। लेकिन वहां पर भी पहुंचने में और प्रॉब्लम्स थी। क्या प्रॉब्लम? कि एक तो अगर वहां का प्रशासन अलर्ट हो जाएगा तो जो हवाई पट्टी होती है जहां पर इनको विमानों को लैंड करवाना है उसकी लाइटें बंद कर दी जाएंगी, और अगर लाइट बंद कर दी गई तो वहां लैंड करने में प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। ये दरअसल पांच विमान लेकर गए, पांच ट्रांसपोर्ट विमान, जिसमें तीन विमानों में तो कमांडोज थे सौ के लगभग, एक विमान खाली था जिसमें नागरिकों को लेकर आना था वापस, और एक विमान था जिसमें फैसिलिटीज थी, मतलब मेडिकल सुविधाएं कि अगर कोई घायल हो गया, चोट लग गई तो उसको मेडिकल सुविधा वहीं पर तुरंत प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो प्रॉब्लम क्या थी कि एक तो एयर स्ट्रिप जो है उसकी अगर लाइट बंद कर दी तो लैंड करने में दिक्कत आ जाएगी। दूसरा, जब ये वहां पर लैंड करेंगे तो वहां खाली तो रहेगा नहीं वो एयरपोर्ट, वहां पर तो बड़ी संख्या में कमांडोज तैनात किए हुए हैं उन आतंकियों के साथ में, तो वो लोग अगर फायरिंग कर देंगे तो ये अपने ऑपरेशन को शुरू करें उससे पहले इनकी हत्या कर दी जाएगी। तो देखिए अब जब ये लैंड कर रहे हैं तो एयर स्ट्रिप की लाइटें बंद नहीं की गई संयोगवश, और ये लोग एक एक करके एक एक करके वहां पर लैंड कर गए। दूसरा, इजराइल ने क्या किया, उन सैनिकों को भ्रम में रखने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए ये जो विमान थे ये उसी प्रकार से डिजाइन किए जिस प्रकार उनके राष्ट्रपति के विमान थे। दरअसल जिस दिन ये ऑपरेशन चलाया गया 3 जुलाई 1976 को रात को जब 11 बजे ये इजराइल के कमांडोज वहां पर पहुंचे, उस समय इदी अमीन वहां का राष्ट्रपति युगांडा में नहीं था, युगांडा से बाहर था। तो ये इस प्रकार से डिजाइन करके लेकर गए ताकि वहां सैनिकों को ये लगे कि इदी अमीन ही खुद यहां पर आया है। और काफिले में जो इन्होंने गाड़ियां रखी वही गाड़ियां थी जो इदी अमीन के काफिले में चलती थी। ब्लैक कलर की मर्सिडीज थी, इसके अलावा लैंड रोवर थी, और भी गाड़ियां थी। ये गाड़ियां कार्गो से उतरी और एक एक करके काफिले में चलने लगी उस टर्मिनल की ओर जहां पर उन नागरिकों को बंदी बनाया हुआ था। लेकिन यहां गड़बड़ क्या हो गई कि इदी अमीन के काफिले में जो ब्लैक कलर की मर्सिडीज होती थी, कुछ ही टाइम पहले उसको बेचकर व्हाइट कलर की मर्सिडीज ली गई थी। और वहां पर जो सैनिक थे उन सैनिकों में से दो सैनिकों ने पहचान लिया कि ये इदी अमीन की गाड़ी नहीं है क्योंकि ब्लैक मर्सिडीज है, जबकि इदी अमीन के पास में व्हाइट मर्सिडीज है। तो जब उन्होंने रोका तो इजराइल के इन कमांडोज के पास में साइलेंसर वाली बंदूकें थी जिनको चलाने पर आवाज नहीं होती जरा सी भी, वो चलाकर उनकी हत्या कर दी गई, उनको मार दिया गया। और बड़ी तेजी से ये टर्मिनल की ओर गए और वहां जो सैनिक थे, जो आतंकी थे, उन पर गोलियां चलाई, ग्रेनेड फेंके, बम फेंके और इस गोलीबारी में नागरिकों की मृत्यु ना हो, उनकी हत्या ना हो, इसीलिए ये लोग हिब्रू भाषा में बात कर रहे थे, अंग्रेजी भाषा में भी बात कर रहे थे कि आप लोग निश्चिंत रहें, आप लोग जमीन पर नीचे लेट जाइए। अपने नागरिकों से कह रहे हैं कि आप लोग जमीन पर लेट जाइए, हम इजराइल के सैनिक हैं, हम आपको छुड़ाने के लिए आ रहे हैं। और वो लोग जो नागरिक थे वो लेट गए, लेकिन तीन लोग नहीं लेटे थे और उनको गोली लगने से उनकी मृत्यु हो गई। खैर, नागरिकों को छुड़ाया गया, फटाफट विमान में बैठाया गया। अब दिक्कत एक और थी कि ये लोग जब उड़कर वापस जाएंगे तो युगांडा की जो एयरफोर्स है वो इनका पीछा कर सकती है, क्योंकि वहीं पर 11 से और 30 के आसपास में, अलग अलग सोर्सेज में अलग अलग संख्या दी गई है, 11 से 30 के आसपास में वहां पर मिग विमान खड़े हुए थे। कुछ थे मिग 17 और कुछ थे मिग 21। तो इजराइल के इन कमांडोज ने उन मिग विमानों को भी उड़ा दिया वहीं एयरपोर्ट पे और अपने नागरिकों को बैठाया और बैठा कर ये लेकर आ गए। लेकिन इस पूरे ऑपरेशन में इनके जो एक यूनिट कमांडर थे जिनका नाम था योनाथन नेतन्याहू, वही योनाथन नेतन्याहू जो कि इजराइल के प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू के बड़े भाई थे, वो इस ऑपरेशन में शहीद हो गए, उनकी मृत्यु हो गई। खैर, यहां उनकी एक कैजुअलिटी हुई, जबकि युगांडा के लगभग 40 से 45 सैनिक मार दिए गए थे। जो हाईजैकर्स थे जिनकी संख्या थी 7, शुरू में 4 थे और 3 और उस एयरपोर्ट पर मिल गए थे जिनकी संख्या टोटल हो गई 7, उनको मार दिया गया। और जो उनके लड़ाकू विमान थे मिग, जो 11 से और 30 या 33 तक की संख्या में बताए जाते हैं, उनको सबको उड़ा दिया। और ये सब नागरिकों को 106 में से 4 नहीं आए, बाकी 102 नागरिकों को लेकर ये वापस सुरक्षित अपने देश इजराइल में पहुंच गए। दरअसल वो जो 4 नागरिक थे, उन 4 में से 3 की तो गोली लगने से मृत्यु हो गई थी। एक नागरिक थी, बूढ़ी महिला थी, 74 साल के लगभग, 74 इयर्स के। वो एक हॉस्पिटल में उनका इलाज चल रहा था, वो काफी बूढ़ी थी और उनका नाम था डोरा ब्लोच। तो अब जब इजराइल की ओर से इदी अमीन को युगांडा के राष्ट्रपति को फोन किया गया और ये जानकारी दी गई कि हमने ऐसा ऑपरेशन चला दिया है और आपके वहां मारकूट करके हम अपने नागरिकों को सुरक्षित लेकर आ गए हैं। तो इदी अमीन ने अब ये भड़ास निकाली और किस पर निकाली, बेचारी उस चौहत्तर साल की उस बूढ़ी औरत पर, और उसको गोली मरवा दी हॉस्पिटल में। इसके अलावा इदी अमीन को यह पता चला कि यहां इंटेलिजेंस सोर्सेज में केन्या ने भी इजराइल का साथ दिया है, तो वहां जो जो केन्या के लोग थे युगांडा में उनको मरवाना शुरू कर दिया। तो 250-300 के आसपास केन्या के लोगों को मारा गया, बाकी के जो लोग हैं वो भाग भाग कर अपने देश में चले गए। तो देखो किस प्रकार से, क्या गजब तरीके से इजराइल ने यह पूरा ऑपरेशन चलाया था। और इसी की वजह से इजराइल की जो फोर्सेज हैं और इजराइल की जो एजेंसी है, इंटेलिजेंस एजेंसी है, उनको दुनिया में बेस्ट एजेंसीज में से एक माना जाता है। चलिए बाकी कोई और नया रोचक विषय देखते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।